आज का दिन मेरे लिए एक सौभाग्यता दिन है वेक्तिक जीवन में पचातर साल और आज नईतिक जीवन में पच्पन साल और सौसदिय जीवन में एक साल के बार पचात साल होगे और आज से अवसर पर जेश के गर्मान ने निताओं के सामने और आप के सामने यहाँ जो शब बोलने के लिए मैं खड़ा हूँ और इसलिए मैंने कहां कि यह मेरे लिए सौभा के कर दिन है मैं नहीं जानता कि इतने सालों से लोगों ने मुझे राज में और देश में काम करने काम होका मिला दिया तो मेरी योग्यता क्या है और कहां तक मैंने समाज की और देश की सेवा करने के लिए प्रायास की मगर आप सब लोगों की उपस्तिती देखने के बाद मुझे महिसूस के दर लगा कि जो कुछ प्रायास और फरिशम किये इसका एक रिकरिगनाजिशन जेश के सभी बर गए के सभी हजार लेट इक दर इंडस्तिर वीडिया कई अजिसे बर गए इन सभी लोगों से आज मुझे मिल रहा है उनिस से सभूसत में मैं पहिदे बाद महारस्ति की विधान सभा का विधायक बना अर तुप से आज तक चाहिए विधान सभा हो चाहिए सांस्वद हो प्रति दिन जेश के लिए कुछ न कुछ काम करने का मोका मुझे लोगों ने दिया मैं याद करता हूँ कि इसके शुरुआत जरी से मैं ने कहा कि विधान सभा से शुरू ही तो जो मतदादा जिसमें ने मुझे परिजने बार मिधान सभा में बेजा वही मतदादा जाहे बार मती के हो चाहे माना क्षेतर के हो लगातार चौदाद चुनाओ में राज में या यहां बेजने का काम उसी मतदादा तर ने किया और इसलिए मुझे इन सब लोगों को धन्यवाद देना चाहिए क्योंकि उनका विश्वास और समर्थन मेरे लिए एक अफूद उफ्रवदी है जब मैं मेरे राज मीची के बारे में सोचता हूँ तो मुझे याद आती है कि जब मेरे उमर अच्छा थी तब मैं कॉंग्रेस पार्टी का एक्स्टूज सर्द से बना और यूज कॉंग्रेस पे काम करना शुरू किया जो काम करने के लिए मेहनत करने के लिए जो कुछ कोशिश होती थी इस पर द्यान दे पर उस समय के महा रष्ट के नेता श्रदे यस्वंत्र अच्वान उन्होंने मुझे संगतन में स्वंसर्द एक्षेत्र में श्यासन में काम करने करे बहुत बड़ा मोका दे दिया उन्होंने करने करने मुझे एक बड़ राष्ट के शुफूत थे शुफूत थे स्वत ध करने श्यान नहीं थे अजाज लिए इस देश का नक्षा मदलने के लिए चाहे पंजी जवाजगन रने रहो ज़ह श्रमती इंडिर्ण गांडी हो ज़ह लाण बड़ श्यास्ति जिस सभी के साथ मिलकर देश का चेहरा बदलने के लिए जिन लोगों ने काम किया इन में से एक वरिष्टनेता थे। राजनीती में और खास तरफ संसर में किस तरह से सब्वता से काम करना चाहिए इनका आदर्श्य उन्होंने हमारे सामने दिया। अर इसरे जब मैं सोचता हूँ कि इतने साल चाहे विदान सभा हो या चाहे राज्य सभा हो या चाहे लोग सभा हो सुमित राजी एक दिन में कभी ऐसा आया ने कि जिज जिज में सदन की मर्यादा छोड़कर हमने कुछ कदब उठाएगे ना कभी सामने गए या कामकाद में रुकाउट लाने के लिए कुछ कदब उठाएगे लोग हम सब लोगों को भेजते हैं लोगों की भावना होती है अफेक्षा होती है कि सदन चलना चाहिए और लोगों के समस्या के बारे में वहां ठीक तरसे बात होनी चाहिए बले हुकुमत में बैठे वाले लोगों की कुछ कमिया हो तो वो सामने लाने का अधिकार है मगर जब तक सदन चलेगा तब तक ही लोगों की यह सबस्या हम सामने ला सकते हैं और इसमें जो कुछ दुरूस्ति करने के आउशकता है वो दुरूस्ति कर सकते हैं और इसी लिए चवान साब से यह समसुद्य शिटाचार और मर्यादा इस बारे में कुछ सीखने का मौका मुझे मिला और इसके मुझे हमेशा खुशी है बहनों और भाईयों इस बात को कहने में मुझे बड़ा गर्व महसूस होता है कि 125 क्रोर की आवादी वाला बहु बाची बहु धर्मी हमारा देश विश्च्व का सबसे बड़ा लोक्तंत्र है जिसे पूरा विश्व एक उबरते महा शक्ती के रूप में देखता है और इसलिए मेरा फूरा विश्वास है कि हम अपने बहुर वादी धर्मन निर्फेक्ष्व सहिष्णु अनि उदार चरित्र को अक्षुन रखकर अपनी विश्व रता के साथ विश्व के खेत्र में हम अगरे सर रहेगे मेरा ये दूरा नवह है कि आर्थित और सामाजी के विश्व के जरी ही गरी भी और अभाव को दूर किया जा सकता है इसलिए मेरे राज्य में हो या राष्ट रेवर्फ हो राजनीती में मैंने हमेशा विकास के लक्षों को सर्वतों पर लिए रखा विकास के माद्यम से ही धर्म, शेत्र, भाषा, अधिस, संकर नता को उसके उफर उठकर जनता के बीज में सद्वाव और एकता मदूर किया जा सकता है विकास ही अकेला विकल्प है जिसके माद्यम से सभी को सुक्ष, समर्द्य और सन्मान दिया जा सकता है मेरे जीवन के कई साल किसानों की समस्या पर जहन देने के लिए गए और मुझे है और मुझे खुशी है और मुझे एक बार की याद है कि दो हजार चार में डॉक्टर मनमान सिंग जी के ने टुट में जब मुझे एक शेत्र में काम तरने काम मुखा मिला तो एक आठ या दस सिंग के बार डॉक्टर साफ मुझे तोड़े नाराज हो गए तो उन्हें मुझे कहां कि आनाज की सिती के बारे में आपका ठीक तरसे ध्यान नहीं है अपनी स्टॉप की पुशिशन अच्छी नहीं है अभी तक आपने इंफोर्ट करने के लिए कदम क्यू नहीं उठाए मुझे मालुम था कि इंफोर्ट करनी क्या हो शक्ता थी मुझे मेरा मन तायाद में होता था इंफोर्ट करने के लिए साक्षरी करने के लिए मुझे दुख होता था कि इतना बड़ा देश खेती के लिए मेहनत करने वाला किसार और ऐसे सिती में हमें आयात करने के लिए कद और इसलिए द्यान दे दिया देश के किसानों का और जो कोई साइंटिफिक का मिल्की है उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया इन सभी का आप और मैं आभाली हूँ कि आँच ये देश नाखाली देश के अनाश्किया भूब की समस्या हल करने के लिए काम्या हो गया मग दुनिया का एक अच्छा एक्ष्पोर्टर बन गया दो साल परे चावल का एक्ष्पोर्ट करने वाला देश का दुनिया का सबसे बड़ा देश वाहरत बना येहुद कीनी और कफास इसकी निल्यात करने वाला दुनिया का दोर करमां का देश वाहरत बन गया ये सब उफिल और इसलिए मुझे इस बात का बड़ा संतोश है। मेरे जीवन में पचाफ तर बश्चु के पड़ा में मुझे मेरे माता और फीता की याद आती है। मेरे पीता जी सहका जिता में काम करने वादी एक निखती थी। मेरी माँ बहुत से लोगों को मालूम ने स्वतनत्रता अंदुरन से पहले पूना डिस्टिक की पंचाफ में कांग्रेस के तरफ से 1935 में शुनकर आने वाली पहली महिजा थी। और उन्होंने एक ही काम किया कि हमारी नई पीरी कैसी शिक्षित हो सकती है। और इसलिए उन्होंने थी क्या झादाध थी। और इसलिए उन्होंने द्यार अठिर थी। और अखिर तक छिक्षित के में जय कुछ कर सकते हैं इसलिए उन्होंने ने योग्दान दिया। और इसी लिए मैं खुद राजमेटिक जीवन में देशा देहन देता हूँ और इसे शिक्षा किसके तुमें भी देहन देता हूँ और विशेश कर नारी शिक्षा पर काफी जोब देनी के आउशकता है यह मंदर नदर लखते हुए मैं इस रास्ते से जाने के लिए हमेशा कोशिश करता हूँ मुझे पूरा विश्वास है और मेरी मान्यता है कि शिक्षा के बिना विकास और अच्छी नाग्रिकता का संभव नहीं और किसी समाज को बहतर समाज में बदरने के लिए नाली शिक्षा और नाली सशक्ति करन यह पहली शर्त है आज इस मोके पर कोई लंबे वक्त भी देना नहीं चाहता मैं कभी-कभी आत्मे विश्लेशन भी करता हूँ और जो कुछ कमिया मेरे विक्तिकर जियों में आई वो दुर्स तक अजने के लिए अभी क्या कर सकते है इस बारे में सूच सकता हूँ आप सब महान वो यहां आए अपनी शुब कामना देकर आपने मेरा सन्मान बढ़ाया इसलिए मैं आप सभी को अभीवान करता हूँ मुझे मालूम है कि आप सभी मानने राष्ट फती जी मानने उपर राष्ट फती जी मानने प्रण मंति जी मानने सुनिया जी अर अन्य नित्राओं के कुछ शब्द सुनने के लिए आप यहाँ है इसलिए मैं आपना वक्तरवे समावत करकर आप सब को फिर से धन्यवाद देता हूँ नमस्कार जैये भै सुनेश जी वाक आउट करके टाक आउट नहीं करना है प्रीज यह तीक तरफ से चिले सरकार का दायत तो है विपक्ष का दायत तो है हमारा दोनों का मदद से स्पीकर स्नोदन को ठीक तरफ से चला पाएंगे